हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केलकर है आज मैं आपके सामने आने वाला हूँ विशे लेकर डिप्रेशन उसको identify कैसे करना पहिचानना कैसे डिप्रेशन है बहुत ही common बिमारी है फिर उसको पहिचानना कैसे नंबर एक है कि sadness of mood मतलब उसका mood जो है भावना वो उदास हिंता क रहती है निराश और हताश रहता है तो नंबर दो का है भूख नहीं लगना तो यह लोगों को भूख नहीं लगती और भूख न लगने हैं मतलब खाने में कुछ रूची नहीं कोई interest नहीं कोई taste नहीं रहती है खाना उनको मतलब जासा ऐसा लगता है कि उसमें कुछ टेस् और important जो है, वो है loss of interest, मतलब रुची नहीं होना, कोई भी बात में रुची नहीं, ना काम करने में रुची, ना कहीं जाने आने में रुची, फिर क्यों होता है, नीन नहीं आना, ये लोगों को सबेरे जल्दी नीन खुल जाती है, ये रापको लेट तक नीन नहीं आती, या फिर बीच-बीच में नीन खुलते जाती है, मतलब sound sleep नहीं आती, गहरी नीन नहीं आती, फिर नेक्स दे पांचवा, psychomotor activity, psychomotor activity मतलब हमारी हल चल, हमारी जो movement है, तो कुछ लोगों को, हमारी जो movement है, वो बहुत slow चलेंगे, आराम से चलेंगे, आराम से बात करेंगे, उ उत्सा या उर्जा, तो बहुत के लोगों में बहुत कम हो जाती, depression में, बहुत ही कम energy, उनको कोई काम करने में उत्सा नहीं, weakness, ठकान, tiredness, फिर साटवा जो point है, उनको लगता है, guilt, guilt मतलब ऐसा लगता है, उनको लगता है, मैं बहुत बोशी हूँ, मैंने कोई अपराथ किय हुआ हुआ है, मैंने नहीं करना चाहिए था, या उनको रता है कि मैं कुछ काम का नहीं हूँ, फिर आठो जो है, symptom lakshan जो है, वो concentration, मतलब ख्याल में रहना, कोई काम में, वो concentrate नहीं कर पादे, तो इसके वाज़र भूल जाते है, भूलकड़पना आ जाता है, कोई भी काम में एक चिप्त नहीं रहता हूं का, नौबा जो है, वो है self harm, self harm या, खुद को मतलब, कुछ ना कुछ ये कर लेना, injury कर लेना, या उनको दिमाग में विचार आते है कि suicide कर लेना चाहिए, आपको वीडियो अच्छा लगा, फिरू लाइक करो, सब्स्क्राइब करो, शेर कर आपके whatsapp ग्रूप के उपर, thank you very much